Hello student, welcome back to my YouTube channel Arihant lecturer. Guys, आज की इस video में हम बात करेंगे कि 2025 बोर्ड एग्जाम में आने वाला science का बिल्कुल viral paper, ये पेपर 824 आईजी का बिल्कुल viral paper है और आप 2025 बोर्ड एग्जाम देने वाले हो। अगर आपने इस वीडियो पे क्लिक किया है तो आप एक लकी इंसान हो, क्योंकि science में आपको छियानवे परसेंट लाने से कोई नहीं रोक सकता, ये मेरी 100% गारंटी है। और आप छियानवे परसेंट संतानवे परसेंट जरूर लेकर आओगे और लाकर एक टॉपर स्टूडेंट बन जाओगे। और लास्ट में जब एग्जाम आप देकर आओगे, इसी वीडियो को आप खोलकर मुझे thanks sir बोलोगे। लेकिन इससे पहले मैं बात करूंगा कि आप science का पेपर देने वाले हो, अभी आपने science को पढ़ना शुरुआत किया है, ऐसे में आप जान जाओगे कि science में कहाँ से क्वेश्चन आते हैं, कौन से चैप्टर इंपॉर्टेंट है, किस चैप्टर से कितने नंबर के क्वेश्चन बनते हैं। और ये वीडियो अगर आप देख रहे हो तो आप एक लकी इंसान हो, क्योंकि आप एक अच्छे स्टूडेंट उभरोगे, ताकि आपको पता चलेगा कि science का हमारा पेपर कैसे आएगा, कहाँ से पूछता है और क्या-क्या चीजें आती हैं। सबसे पहले आपको बोर्ड का इस तरह का पेपर मिलेगा। ये पेपर जब मिलेगा आपको तो यहाँ पे अपना अनुक्रमांक और नाम, और ये 824 आईजे आपका क्या रहेगा, ये आपका ये पेपर का कोड रहेगा और 931 विषय कोड है। आपको समय 3 घंटे 15 मिनट का दिया जाएगा। 3 घंटा इस प्रश्न पत्र को हल करने के लिए और 15 मिनट इस प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए दिया जाएगा। और टोटल जो आपका पूर्णांक बनेगा वो 70 का बनेगा। और यहाँ पे कुछ निर्देश दे दिए गए हैं, सिंपली आपको इसको पढ़ना है। निर्देश है कि प्रारंभ के 15 मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है। प्रश्न पत्र 2 खंड अ तथा खंड ब में विभाजित है और खंड अ जो है वो 3 उपखंडों में विभाजित है। ब, अ तथा ब 3 उपखंडों, उपखंड क, ख और ग में विभाजित है। ये चीजें कुछ निर्देश दे दिया गया है। फिर दे रखा है कि प्रश्न पत्र के खंड अ में बहुविकल्पी प्रश्न है, जिनमें से सही विकल्प का चयन करके आपको ओएमआर सीट दिया जाएगा बोर्ड में, उसको भरना है नीले अथवा काले बाल पॉइंट पेन से सही विकल्प वाले गोले को पूर्ण रूप से आपको भरना है। इसके बाद देगा फिर आपको इंट्रोडक्शन निर्देश कि खंड अ में बहुविकल्पी प्रश्न हेतु प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक निर्धारित है। खंड ब में वर्णनात्मक प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। खंड ब के प्रत्येक उपखंड के सभी प्रश्न एक साथ हल करना आवश्यक है। प्रत्येक उपखंड नए पृष्ठ से प्रारंभ किया जाए और सभी प्रश्न आपके लिए अनिवार्य हैं। इसमें सबसे पहले आपको मिलता है खंड अ, जिसमें आपको ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन मिलते हैं और ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन 20 होते हैं और बीसों बीस मार्क्स के होते हैं। ठीक है, एक एक मार्क्स के सभी होते हैं। इसका आंसर आपको ओएमआर सीट पे देना पड़ेगा और ओएमआर सीट को हल करने के लिए आपको बोर्ड 1 घंटे का समय प्रोवाइड कराता है। 1 घंटे में आपको इसको पूरा सॉल्व करना, चाहे मैथ हो, चाहे इंग्लिश हो, चाहे हिंदी, सभी के लिए 1 घंटा मिलता है।
तो यहाँ पे पहला जो क्वेश्चन है वो है स्वस्थ आंख का निकट बिंदु होता है, यानी कि नेत्र जो रंग बिरंगी दुनिया नेत्र वाली है उस चैप्टर से क्वेश्चन आना हंड्रेड टेन परसेंट तय है। उस चैप्टर को अच्छे से पढ़ लेना। स्वस्थ आंख का निकट बिंदु होता है, इससे एक न्यूमेरिकल भी आता है। निकट दृष्टि दोष दूर दृष्टि दोष में से एक जरूर पूछता है और एक दो ऑब्जेक्टिव से जरूर पूछता है इस चैप्टर से। तो यहाँ पे है स्वस्थ आंख का निकट बिंदु होता है पच्चीस सेमी, पचास सेमी, सौ सेमी, अनंत। तो देखो यहाँ पे दो ही बच्चे टिक लगाएंगे, एक पच्चीस सेमी पे लगाएंगे और कुछ बच्चे इनफाइनाइट यानी अनंत पे लगाएंगे। तो निकट बिंदु जब भी आ जाए तो ये पच्चीस सेमी होता है और दूर बिंदु जो होता है वो अनंत होता है। इसी में बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो स्वस्थ आंख का जो निकट बिंदु होता है वो पच्चीस सेमी होता है। इसके बाद दूसरा नंबर क्वेश्चन है कि एक उत्तल दर्पण की फोकस दूरी बीस सेमी है, उसकी वक्रता त्रिज्या होगी। अब देखो यही दर्पण के पार्ट से है, दर्पण के पार्ट से एक न्यूमेरिकल आता है और एक क्वेश्चन भी आता है। हम जानते हैं कि एफ बराबर आर बाई टू होता है। हमसे पूछ रखा वक्रता त्रिज्या क्या होगी, आर की वैल्यू पूछ रखा है। अगर हम आर की वैल्यू निकालेंगे तो ये दो भाग में इस पर भेजेंगे तो पक्षांतर का नियम कहता है अगर भाग में तो गुणा में हो जाएगा, तो ये दो गुणित एफ हो जाएगा। ठीक है, एफ की वैल्यू कितना है, फोकस दूरी बीस सेमी है। तो जब बीस हम रख देंगे तो आर बराबर आपका क्या हो जाएगा, ये दो है गुणित एफ का वैल्यू क्या है बीस, तो ये बीस दुना हो जाएगा चालीस। तो यहाँ पे दस सेमी, बीस सेमी, चालीस सेमी, अस्सी सेमी, तो आपको चालीस सेमी वाला आंसर जो हो जाएगा करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद तीसरा नंबर क्वेश्चन है कि प्रतिरोध का मात्रक होता है। हम जानते हैं कि प्रतिरोध ओम का नियम आर बराबर होता है we by I, R बराबर we by आई, इसे ओम का नियम कहते हैं। और ओम के नियम के अनुसार इसका जो वोल्ट अपान एम्पियर का जो मात्रक होगा वो ओम होता है। क्या होता है, ओम होता है। तो यहाँ पे देखा कुलाम होता है कि ओम की जूल की ओम मीटर, तो यहाँ पे ओम वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका चौथा क्वेश्चन है कि विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति है, यानी कि इलेक्ट्रिक करंट को प्रोड्यूस करने वाली कौन सी डिवाइस है। ठीक है, जनित्र है यानी कि जनरेटर है, गैल्वेनोमीटर है, अमीटर है कि मोटर है। तो जो जनित्र होता है ये विद्युत का क्या करता है, उत्पन्न करने की युक्ति, जनरेटर जो आप शादी ब्याह में यूज करते हो। ठीक है, इसके बाद पांचवा नंबर क्वेश्चन है कि एक प्रोटॉन पर विद्युत आवेश की मात्रा होती है 1.0 point zero into ten के पावर माइनस उन्नीस कूलाम, छह दशमलव दो पांच गुणित दस के पावर प्लस उन्नीस coulomb, minus one point six into ten के पावर प्लस उन्नीस coulomb, plus one point six into ten के पावर माइनस नाइनटीन कूलाम। ठीक है, तो जो एक प्रोटॉन होता है, प्रोटॉन पे ना आपका जो आवेश होता है ना, ये वाला आवेश जो है वो प्लस आवेश होता है, यानी पांचवा का आपका क्या हो जाएगा, तीसरा क्वेश्चन करेक्ट हो जाएगा। अगर ये इलेक्ट्रॉन होता तो ये होता, ठीक है, प्रोटॉन है तो ये होगा, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद छठा नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे कि यदि फाई इक्वल चुंबकीय फ्लक्स, फाई इक्वल चुंबकीय फ्लक्स, बी बराबर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, ए बराबर अनुप्रस्थ परिच्छेद का क्षेत्रफल, तो इनके बीच सही संबंध क्या होगा? बी बराबर phi upon A, phi equal B upon A, A equal B into phi, B equal phi into A. अब देखो इसके बीच में जो करेक्ट आपका संबंध होगा वो बी बराबर यानी चुंबकीय फ्लक्स, चुंबकीय ये चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बी बराबर फाई अपान ए ये होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपका ए करेक्ट हो। और इसके बाद ये हो गया आपका पहला, ठीक है, छठवां का पहला। और यहाँ पे सॉरी ये ध्यान देना आप कि एक प्रोटॉन है ना, तो प्रोटॉन पे प्लस आवेश होता है, तो देखो ये जो आपका इलेक्ट्रॉन होता है वो ऋण आवेशित होता है और प्रोटॉन जो होता है प्लस होता है, ठीक है, पॉजिटिव होता है। तो ऑप्शन नंबर आपका डी करेक्ट होगा, ये गलत है, ठीक है, ये वाला करेक्ट होगा, ये ध्यान देना, थोड़ा सा मिस्टेक हो गई है। इसके बाद सातवां नंबर क्वेश्चन है कि उत्तल दर्पण से बनने वाले प्रतिबिंब की प्रकृति है वास्तविक वो सीधा, आभासी वो सीधा, आभासी वो उल्टा, वास्तविक वो उल्टा। ध्यान देना यहाँ पे है कि आपका जो उत्तल दर्पण है, ठीक है, ये प्रतिबिंब जो बनाता है आभासी बनाता है और सीधा बनाता है, ठीक है, दर्पण के पीछे बनाता है जिसे हम आभास करते हैं, और प्रतिबिंब कैसा होता है, सीधा होता है, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान देना है। एंड यहां से आता है उपखंड ख। उपखंड ख में आपको केमिस्ट्री के क्वेश्चन मिलेंगे। किसके क्वेश्चन मिलेंगे? केमिस्ट्री के क्वेश्चन मिलेंगे यहां से आपको। तो यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन और वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन हर बार बोर्ड एग्जाम में पूछता है, शुद्ध जल यानी प्योर वाटर का पीएच मान क्या है? जीरो है, एक है, सात है, चौदह है, ठीक है। तो यहाँ पे जो शुद्ध जल का पीएच मान होता है वह सेवन होता है, आप पढ़ोगे पहले चैप्टर में केमिस्ट्री के। और यहाँ पे नाइन नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु साधारण ताप पर जल से अभिक्रिया करती है? कॉपर करती है कि लोहा करती है कि जस्ता करती है कि सोडियम करती है, ठीक है। तो देखो सोडियम जो Na होता है, सोडियम का मतलब जो Na होता है ये साधारण सी ताप पर जल से अभिक्रिया कर लेता है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका एक्यूरेट हो जाएगा। इसके बाद दसवां नंबर क्वेश्चन की प्रोपेनल में क्रियात्मक समूह है C H O, C double bond O, O H, C double O H, ठीक है। प्रोपेनल में हमसे पूछ रखा है कि प्रोपेनल में कौन सी क्रियात्मक समूह लगेगी, ठीक है। तो देखो सी एच ओ जो होता है ना अल समूह होता है, अल नल, नल क्या कह सकते हैं, अल संधि विच्छेद, तो ये सी एच ओ आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन इसके बाद। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन इलेवन नंबर है कि वह प्रक्रिया जिसके कारण चांदी के ऊपर काली परत व तांबे के ऊपर हरी परत चढ़ाई जाती है, वो प्रक्रिया क्या कहलाती है? उदासीनीकरण कहलाती है, ऑक्सीकरण कहलाती है, अपचयन कहलाती है कि संक्षारण कहलाती है? तो ये संक्षारण कहलाती है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। बारह नंबर क्वेश्चन है कि सल्फर डाइऑक्साइड का जलीय विलयन क्या होता है? अम्लीय होता है कि क्षारीय होता है, उदासीन होता है, उभयधर्मी होता है? तो ये जब सल्फर डाइऑक्साइड का जलीय विलयन आप करोगे तो ये अम्लीय होता है। तेरह नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी धातु अम्ल से हाइड्रोजन को विस्थापित कर देती है? जेड एन करती है कि सी यू करती है कि ए जी करती है कि हाइड्रोजन एच जी करती है? तो यहाँ पे आप समझोगे कि जो जिंक है ना, ये क्या करती है, अम्ल से हाइड्रोजन को विस्थापित कर देती है। तो ऑप्शन नंबर ए आपके करेक्ट हो जाएंगे। यहां से आता उपखंड ग, जिसमें आपको बायोलॉजी के क्वेश्चन मिलते हैं। पहला क्वेश्चन और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि पादप में जाइलम उत्तरदायी होता है, यानी जो जाइलम होता है वो पादप में पौधे में क्या काम करता है? जल का वहन करता है, भोजन का वहन करता है, अमीनो अम्ल का वहन करता है, ऑक्सीजन का वहन करता है। तो ये जल का वहन करने का काम करता है पादप में जाइलम। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि गर्म जल प्राप्त करने के लिए हम सौर जल तापक का उपयोग किस दिन नहीं करते हैं? धूप वाले दिन, बादलों वाले दिन, गर्म के दिन, पवनों यानी वायु वाले दिन। ध्यान ये देना है कि जब बादल होते तो सूर्य का प्रकाश नहीं आ पाता है, और धूप वाले दिन तो करेंगे ही करेंगे, सौर ऊर्जा है तो चलेगा, गर्म के दिन भी करेंगे, पवन हवा भी चलेगा तो भी करेंगे, कितनों तेज हवा चलेगा धूप लग रही है तो होगा, लेकिन बादलों वाले दिन हम सौर ऊर्जा का उपयोग नहीं कर सकते हैं। इसके बाद सोलह नंबर क्वेश्चन है कि मस्तिष्क उत्तरदायी होता है, यानी जो दिमाग होता है वो किस लिए उत्तरदायी होता है? सोचने के लिए, हृदय स्पंदन के लिए, शरीर का संतुलन बनाने के लिए, इनमें से सभी। देखो एक चीज आपको ये ध्यान देना है कि जब इनमें से सभी वाला क्वेश्चन आता है ना तो ये नाइन्टी पॉइंट नौ नौ परसेंट करेक्ट होने के चांसेज होते हैं। अगर कोई विकल्प नहीं आता तो ऐसा क्वेश्चन है इनमें से सभी, तो इसी को आप मार दो, आंख बंद कर कर ये करेक्ट हो जाता है। सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा एक मानव में मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? अब यहाँ पे मादा मतलब होता है लेडीज यानी महिला, जनन तंत्र का भाग नहीं है। अंडाशय ये मादा यानी लेडीज में पाया जाता है, गर्भाशय भी स्त्री में पाया जाता है, शुक्रवाहिका और डिंबवाहिनी, तो शुक्रवाहिका जो है पुरुषों में पाया जाता है, ठीक है, शुक्राणु जहां से जनरेट होते हैं तो शुक्रवाहिका पुरुषों में पाया जाता है, और डिंबवाहिनी, गर्भाशय, अंडाशय ये सब स्त्री में पाए जाते हैं। तो हमारी ये मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है। बहुत सारे बच्चे नहीं को नहीं ध्यान देते और अंडाशय मार के चले आएंगे, अरे अंडाशय तो होता है, अंडाशय को जो नहीं जानेगा वो गर्भाशय को मार के चले जाता है। तो इस चीज को आपको ध्यान देना है, क्योंकि बोर्ड एग्जाम में ना एक एक नंबर की इंपॉर्टेंट होती है। अगर एक नंबर से आप फर्स्ट डिवीजन से सेकंड डिवीजन हो सकते हो, एक नंबर से आप टॉपर बन सकते हो, एक नंबर से आपकी रैंक पीछे हो सकती है। तो इस चीज को ध्यान देना है।
अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है कि यकृत स्रावित करता है, यानी यकृत जो है वो क्या स्रावित करता है? लार की जठर रस की पित्तरस की अग्नाशय रस। ठीक है, तो ध्यान ये देना आपको कि जो यकृत होता है वो पित्त रस का स्राव करता है। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद 19 नंबर क्वेश्चन है कि लसिका में नहीं पाए जाते हैं लाल रुधिराणु, लिम्फोसाइट, श्वेत रुधिराणु, उत्सर्जी पदार्थ। तो ये जो आपका है ना श्वेत रुधिराणु लसिका में नहीं पाए जाते और बाकी सब पाए जाते हैं। अब इसके बाद 20 नंबर क्वेश्चन है कि मानव में भ्रूण को पोषण मिलता है, यानी मानव जो होता है जैसे माँ के पेट में बच्चा है, भ्रूण उसको पोषण कहाँ से मिलता है? अंडाशय से मिलता है, प्लेसेंटा से मिलता है, वृक्क से मिलता है, फैलोपियन ट्यूब से मिलता है। तो यहाँ पे आपको ना जो मानव में भ्रूण होता है उसे प्लेसेंटा से भोजन मिलता है, पोषण मिलता है। तो यहाँ से आपके 20 नंबर पक्के हो जाएंगे। और यहाँ से आते हैं आपके वर्णनात्मक प्रश्न जो कि खंड ब के अंतर्गत आएगा। और इस वर्णनात्मक प्रश्न में यहाँ से आपको 20 नंबर यहाँ से और 50 नंबर यहाँ से आपको लाना है। और यहीं से काफी लिखने की शुरुआत होती है और यहीं से नंबर कटने की भी शुरुआत हो जाती है। यहाँ पे है उपखंड क। उपखंड क में आपको फिजिक्स, ठीक है, यानी कि जो फिजिक्स वाला पार्ट है आपके साइंस में वो उसके क्वेश्चन आएंगे। पहला क्वेश्चन इसमें है कि स्वच्छ किरण आरेख द्वारा एक अवतल दर्पण के सम्मुख स्थित वस्तु के प्रतिबिंब निर्माण को प्रदर्शित कीजिए जब वस्तु की स्थिति, ठीक है, देखो यहाँ पे यहाँ पे अवतल की बात कर रहा है, ठीक है, उत्तल की नहीं अवतल की बात कर। दर्पण की वक्रता केंद्र पर हो, दर्पण के ध्रुव और फोकस के मध्य हो, लेंस के प्रथम फोकस और द्वितीय फोकस को परिभाषित कीजिए, ठीक है। ये दोनों कंडीशन के लिए आपको चित्र बनाने के लिए कह रहा है। तो आपको अवतल दर्पण कुछ इस तरह से होगा और यहाँ पे दर्पण की वक्रता केंद्र पर हो तो ठीक है, इसका वक्रता केंद्र आप यहाँ पे मार सकते हो और यहाँ पे इसका ध्रुव होता है। अब यहाँ से प्रकाश की किरणें आपको डालना है, ठीक है। इस तरह से ये सब चीजें आप पढ़ लेना, समझ में आ जाएंगी। ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है। ये देखो मकसद यही हमारा बताने कि आप चीजों को समझो कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आ रहे हैं 2025 बोर्ड एग्जाम देने से पहले, और कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और कौन से क्वेश्चन को मैंने देखा कि बोर्ड का पेपर में आया हुआ और ये क्वेश्चन वायरल है। और यहाँ पे दूसरा नंबर क्वेश्चन है कि लेंस के प्रथम फोकस और द्वितीय फोकस को परिभाषित कीजिए। प्रथम फोकस क्या है, द्वितीय फोकस क्या है। एक वस्तु एक उत्तल लेंस के प्रकाशीय केंद्र से लेंस की फोकस दूरी की दुगुनी दूरी पर रखी है तो उसके प्रतिबिंब निर्माण किरण आरेख द्वारा प्रदर्शित कीजिए। ये आपके क्वेश्चन चार नंबर के हैं, ये भी क्वेश्चन आपके चार नंबर के हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन तीसरा आता है यहाँ से कि घरों की वायरिंग के परिपथ में फ्यूज का क्या महत्व। अब देखो फ्यूज तार जो आपके आता है ये क्या करता है कि जब आपके घरों में अत्यधिक करंट प्रवाहित होता है तो इस स्थिति में ये पिघल कर टूट जाता है और आपके घर के उपकरण को क्षति होने से बचाता है। घर की वायरिंग के परिपथ में फ्यूज का क्या महत्व है, आवश्यक परिपथ आरेख आरेख बनाकर समझाइए, यानी किरण आरेख बनाकर समझाना है पूरे घर का। जैसे बल्ब वल्ब लगा दो, इसको लगा दो फ्यूज को, कि ये अत्यधिक बल्ब आएगा तो ये टूटता हुआ दिखा दो, अत्यधिक करंट का प्रवाहित होता है, ये सब चीजें। अथवा अगर ये क्वेश्चन आपको नहीं आता तो 1500 वाट सामर्थ्य वाले एक विद्युत हीटर को 250 वोल्ट की वैद्युत मेन से जोड़ा जाता है, ज्ञात कीजिए हीटर से प्रवाहित धारा। ठीक है, P बराबर हम जानते हैं I into we होता है, तो यहाँ V की वैल्यू दे रखा है और वाट की वैल्यू दे रखा है, तो धारा हम निकालेंगे, धारा I की वैल्यू, तो I बराबर आपका क्या हो जाएगा P, और ये गुणा में इस पर जाएगा तो V। अब P की वैल्यू कितना है 1500 और V की वैल्यू कितना है 250, एक जीरो से एक जीरो कट गया, जीरो से जीरो कटा और ये पच्चीस छह के डेढ़ सौ, यानी कि जो आपका आई का वैल्यू आया वो छह एम्पियर आ जाएगा। हीटर के तार का प्रतिरोध ज्ञात करना है, हम जानते हैं प्रतिरोध ज्ञात करने आर बराबर V का स्क्वायर बाई पी। ठीक है, अब यहाँ पे V दिया 250 और P आपका दे रखा है, इसको आप निकाल लेना। ऐसे ही निकलता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आपका विद्युत वाला चैप्टर से है, जरूर क्वेश्चन आते हैं। चौथा है कि दिए गए परिपथ में प्रतिरोध 10 वोल्ट की एक आदर्श बैटरी से जुड़ा है, ज्ञात कीजिए। ए और बी के मध्य प्रतिरोध, इसके और इसके बीच हमें क्या निकालना है, प्रतिरोध निकालना है। इन सब चीजों को ये देखो किस क्रम में जुड़े और ये किस क्रम में जोड़कर इसे सिंपल निकालना है। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में हम बात कर लेंगे। परिपथ में धारा आई आपको पूरा निकालने के बाद धारा आई निकालना है। ए और बी के मध्य विभवांतर, ए और बी के बीच जो आप निकाले हो इसका तुल्य प्रतिरोध, इसका विभवांतर निकालना है। अथवा अगर ये क्वेश्चन नहीं आता तो आप अथवा देता है। अथवा में है कि किसी अंतरिक्ष यात्री को आकाश काला क्यों प्रतीत होता है, इसके बारे में आपको पूरी डिटेल्स में लिखना होता है। ये दो मार्क्स के हैं। और इसमें ख है कि चार मीटर फोकस दूरी वाले अवतल लेंस की क्षमता ज्ञात कीजिए। ठीक है, क्षमता वाला सूत्र आप जानते हो, P बराबर वन अपान हंड्रेड सेमी और इस मीटर दोनों में जानते हो, तो उस, उसकी सहायता से ये निकलेगा। यहां से आता है उपखंड ख। पांचवा क्वेश्चन इसमें कि फॉर्मेल्डिहाइड और एसिटिक अम्ल का आईयूपीएसी नाम एवं रासायनिक सूत्र लिखिए। ख नंबर क्वेश्चन की क्या होता है जबकि केवल संतुलित रासायनिक समीकरण दीजिए। प्लास्टर ऑफ पेरिस को गर्म किया जाता है तो क्या बनता है, खाने के सोडे को गर्म किया जाता है तो क्या होता है। छठवां नंबर क्वेश्चन और चार नंबर में आएगा खनिज तथा अयस्क की परिभाषा एवं उदाहरण दीजिए। इसके बाद सातवां नंबर क्वेश्चन है कि निम्न पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। संतृप्त तथा असंतृप्त कार्बनिक यौगिक, सजातीय श्रेणी, साबुन तथा अपमार्जक की निर्मलन अभिक्रिया पर यह टिप्पणी आपको लिखना है। अथवा अगर ये क्वेश्चन आपको नहीं आता तो आप यहाँ पे अथवा है एथेनोइक अम्ल की निम्नलिखित अभिक्रिया के साथ अभिक्रियाएं लिखिए, एस्टीकरण के साथ, NaOH के साथ, NaHCO3 के साथ, Na2CO3 के साथ। उपखंड ग आता है आपका, स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक परिस्थितियां कौन सी है, उनके अंतिम उत्पाद क्या है। स्वपोषी मतलब जो अपना पोषण स्वयं करते हैं उसे स्वपोषी हम कहेंगे। एंड यहाँ पे इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि मानव के वृषण के कार्यों का उल्लेख कीजिए। ठीक है, वृषण किसमें पाया जाता है, नर की मादा में, आपको उसका उल्लेख करना है सिंपल। ठीक है, दो नंबर का है ये। छुई मुई पादप में गति तथा मानव टांग में होने वाली गति में क्या अंतर है, अथवा मानव में लिंग निर्धारण कैसे होता है, ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, हर बार पूछता है। ठीक है, तैयार कर लेना। एंड आपको दसवां क्वेश्चन, ओजोन परत की क्षति हमारे लिए चिंता का विषय क्यों है, इस क्षति को सीमित करने के लिए क्या कदम उठाएंगे। इसके बाद इलेवन नंबर क्वेश्चन है कि विक्राणु नेफ्रॉन की रचना तथा उसकी कार्यविधि का वर्णन कीजिए। अगर ये नहीं जानते हो तो अथवा दे रखा है इसमें कि पादप में जल और खनिज लवण के वहन की विधि का वर्णन कीजिए। ठीक है, देखो आपकी अभी पढ़ाई शुरुआत हुई है, आप ये मत समझो कि साइंस टफ है, ये टफ है, वो टफ है। आपको शुरू करना है और लास्ट जब आएगा तो आपकी जब तैयारी हो जाएगी तो आपके अंदर उमंग और जोश रहेगा एग्जाम देने के लिए। तो अभी आप किसी से कमजोर नहीं, सभी बराबर, टॉपर भी शुरू करेगा, आप भी शुरू करोगे। केवल आपको निरंतर थोड़ा थोड़ा पढ़ो, सभी सब्जेक्ट को पढ़ो, लेकिन अभी पढ़ने की जरूरत है, शुरुआत करने की जरूरत है। ऐसा शुरुआत करो कि कल मेरा एग्जाम है। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आप ये समझ लिए कि किस तरह के क्वेश्चन हमारे बोर्ड एग्जाम में आएंगे और कौन कौन से चैप्टर इंपॉर्टेंट है, किस चैप्टर से कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये चीजें आपको देखने को इसमें मिलेगी मिली। ठीक है, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।